Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. Kendriya Vidyalaya paper का हम सोल्यूशन करा रहे हैं 2023-24। यहाँ पे मैं जो सोल्यूशन लेकर के आ रहा हूँ आपके सामने 2023-24 का सोल्यूशन केंद्रीय विद्यालय हाफ ईयरली एग्जामिनेशन का मैं आपके सामने सोल्यूशन करा रहा हूँ। और ये जो रीज़न यहाँ पे अप्लाई होता है वो जबलपुर रीज़न है। ओके, तो जबलपुर रीज़न का मैं आपके सामने यहाँ पे पेपर आपको सिंप्लीफाई कराने जा रहा हूँ। चलिए तो सबसे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैं आपके सामने क्वेश्चन लिखता जाऊंगा और डिटेल में आपके आंसर्स भी क्लियर करता जाऊंगा। जो फर्स्ट क्वेश्चन आपका एग्जाम में आया था वो था the number of significant figures है ना in the measured value of zero point zero point zero two zero four. तो भाई कुल मिला के क्वेश्चन ये था कि आपको इसमें जो सिग्निफिकेंट डिजिट हैं वो बताने हैं कि इसमें सिग्निफिकेंट डिजिट जो हैं यहाँ पे कितने आए हुए हैं। 0.024 में सिग्निफिकेंट डिजिट आपको बताना है कि यहाँ पर सिग्निफिकेंट डिजिट कितने रखे हुए हैं। तो बहुत ही सिंपल है, देखिए सिग्निफिकेंट डिजिट डेसिमल के बाद के जीरो को नहीं लिया जाता है, इमीडिएटली जीरो को, हाँ, और बाकी के डिजिट आप काउंट करेंगे 1 2 3, तो करेक्ट आंसर है इसका 3 सिग्निफिकेंट डिजिट यहाँ पे आएंगे, है ना। तो इस क्वेश्चन में सिग्निफिकेंट डिजिट के बारे में पूछा था। सेकेंड क्वेश्चन क्या है मैं पहले पढ़ देता हूँ फिर उसके बाद एक्सप्लेन करूंगा। The velocity of a body depends on the depends on time. According to the equation v equals to 20 plus 0.1 t square, the body is undergoing. आपको टाइप ऑफ एक्सेलरेशन बताना है कि बॉडी किस तरीके का एक्सेलरेशन कर रही है और वेलोसिटी की इक्वेशन दी गई है। वेलोसिटी की इक्वेशन मैं लिख रहा हूं यहाँ पे, वेलोसिटी की इक्वेशन है भैया 20 प्लस 0.1 टी स्क्वायर, ये वेलोसिटी की इक्वेशन दी गई है। और इसके वेलोसिटी की इक्वेशन के बाद आपसे बोला गया कि एक्सेलरेशन का टाइप क्या है। चार ऑप्शन दिए गए हैं, यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, यूनिफॉर्म रिटार्डेशन है, नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है या जीरो एक्सेलरेशन है। ये आपसे पूछा गया है एक्सेलरेशन का टाइप, किस टाइप का एक्सेलरेशन है। तो सबसे पहले आप यूनिफॉर्म का मतलब जान लें। यूनिफॉर्म का मतलब होता है कांस्टेंट। यूनिफॉर्म का मतलब क्या होता है? कांस्टेंट, जो एक समान हो, जो बिल्कुल फिक्स बना रहे उसको हम क्या बोलते हैं? कांस्टेंट, ठीक है ना। मतलब जो टाइम पर डिपेंड ना करे। जैसे आपकी स्पीड 2 मीटर पर सेकेंड है तो टाइम ज़्यादा हो कम हो उससे कोई मतलब नहीं है, समय कितना भी बदल जाए आपकी स्पीड बिल्कुल 2 मीटर पर सेकेंड से ही चले, ठीक है ना। तो इसको क्या बोलते हैं? यूनिफॉर्म वेलोसिटी। क्या बोलते हैं? फिलहाल एक्सेलरेशन की बात हो रही है तो हम एक्सेलरेशन निकालेंगे। तो एक्सेलरेशन इज इक्वल टू कितना होता है? D V by D T. तो डिफ्रेंशिएट कर दिया मैंने डी बाई डी टी और वेलोसिटी की वैल्यू यहाँ पे मैंने पुट कर दी अंदर v की जगह zero twenty plus zero point one T का स्क्वायर। ट्वेंटी कॉन्स्टेंट का डिफरेंशिएशन कितना हो गया? जीरो, केवल फंसेगा जाल में कौन? D by D T, zero point one T का स्क्वायर। तो भाई 0.1 भी कांस्टेंट है, बाहर आ गया। और टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन यदि आपको आता हो तो टू टी होता है। कितना होता है? टू टी। तो आंसर सॉल्व करके आ जाएगा zero point one, sorry zero point two T. ये एक्सेलरेशन है। ये क्या है? अब ध्यान से देखिए, ये जो एक्सेलरेशन है ये 0.2 टी जो आया है ये टी की पावर 1 पर डिपेंड कर रहा है। कितनी पावर पर?
मतलब ये समय के साथ बदलेगा, ये समय के साथ बदलेगा।
बदले
और जो चीज़ समय के साथ बदल जाए वो यूनिफॉर्म नहीं होती, वो क्या होती है? नॉन यूनिफॉर्म। तो कैसा एक्सेलरेशन यहाँ पे आ रहा है? ये आ रहा है नॉन यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन।
non
कैसा आ रहा है? नॉन यूनिफॉर्म। और एक्सेलरेशन किसकी पावर?
accelerate
टी के साथ सिंगल पावर से बदल रहा है। कैसे बदल रहा है?
single power
सिंगल पावर से। और सिंगल पावर की यानी कि वन पावर की, सिंगल यानी कि वन पावर की रिलेशनशिप को हम बोलते हैं लीनियर रिलेशनशिप। क्या बोलते हैं?
linear
हाँ, ये तो इसे हम बोलते हैं लीनियर रिलेशनशिप। तो यहाँ पे टी के साथ बदलेगा, है ना, मतलब इस तरीके से ग्राफ बनेगा। यदि आप इस एक्सेस में एक्सेलरेशन को ले लें और इस एक्सेस में टाइम को ले लें तो जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा वैसे वैसे क्या बढ़ेगी? एक्सेलरेशन भी बढ़ेगी। तो यहाँ पे नॉन यूनिफॉर्म है। क्या है ये?
non
नॉन यूनिफॉर्म। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है। थर्ड क्वेश्चन एक प्रोजेक्टाइल मोशन के कंसेप्ट से आया है। कंसेप्ट क्या है? थर्ड क्वेश्चन में पूछा गया है, if angle of projection is change from theta to 90 minus theta. हालांकि केंद्रीय विद्यालय वालों ने थोड़े यहाँ पर दरिया दिली कह लीजिए, बच्चों के हेल्प की है कि एक बार डायग्राम बना के दे दिया है। मैं अगर पेपर देता तो डायग्राम भी नहीं देता। उन्होंने एक कैनन बनाई है, उसमें से दो एंगल दिखाए हैं। यदि पेपर डाउनलोड हो जाता तो मैं आपको दिखा दूंगा। एनीवे, तो देखिए क्या सीन है। क्वेश्चन कह रहा है कि अगर आपने प्रोजेक्टाइल फेंका है दो अलग अलग एंगल पे, एक एंगल है थीटा और दूसरा एंगल है 90 माइनस थीटा, यदि दूसरा एंगल ये है, ओके, तो दो एंगल पे थ्रो किया आपने प्रोजेक्टाइल, ये एंगल दोनों एक दूसरे के क्या है?
theta
कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हैं। तो आपको जब मैंने प्रोजेक्टाइल पढ़ाया था तो मैंने बताया था कि चाहे थीटा पे फेंको या 90 माइनस थीटा पे फेंको, दोनों ही हॉरिजॉन्टल रेंज क्या होती हैं? इक्वल होती हैं। क्या होती हैं?
equal
इक्वल, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल। जैसे मैंने कहा एक आपने 30 डिग्री पर फेंका और एक आपने 60 डिग्री पर फेंका, तो दोनों एंगल एक दूसरे के क्या हैं? कॉम्प्लीमेंट्री हैं। क्यों है कॉम्प्लीमेंट्री? क्योंकि 60 प्लस 30 कितना होता है? 90। और ऐसे एंगल जिनका सम 90 डिग्री है यार, उनको कॉम्प्लीमेंट्री कहते हैं। इसलिए दोनों रेंजेस क्या होंगी भाई साहब? बराबर होंगी। क्या होंगी? दोनों रेंजेस बराबर होंगी। ओके, तो यहाँ पे दोनों हॉरिजॉन्टल रेंज क्या होंगी? इक्वल होंगी। तो आंसर क्या होगा यहाँ पे? रिमेन्स अनचेंज्ड। क्या होगा? रिमेन्स अनचेंज।
unchanged
कह रहा है कि एंगल ऑफ प्रोजेक्शन अगर थीटा से लेके 90 माइनस थीटा कर दिया जाए तो बताइए आर में क्या वेरिएशन आएगा, हॉरिजॉन्टल रेंज में क्या वेरिएशन आएगा। चार ऑप्शन है, करेक्ट ऑप्शन है आर नहीं बदलेगा, मतलब रिमेन्स अनचेंज, है ना।
unchanged yes sir
तो भाई साहब ये एक बढ़िया क्वेश्चन हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलेंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है acceleration acting on the object undergoing uniform circular motion is always along to the, ठीक है ना। ये देखिए कह रहा है कि अगर कोई पाथ सर्कुलर मोशन में सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, और कैसा circular path? Uniform, uniform circular motion, uniform circular motion, uniform circular motion मतलब स्पीड कांस्टेंट होती है।
motion
यहाँ भी टू मीटर पर सेकेंड है तो यहाँ भी टू मीटर पर सेकेंड, एकदम स्टीडी स्पीड से ये घूम रहा है कोई पार्टिकल, तो इसमें लगने वाला एक्सेलरेशन कहाँ होता है?
per second
तो भाई साहब सीधी सीधी बात है, ये बात करना चाह रहे हैं आपसे सेंट्रीपेटल एक्सेलरेशन के बारे में। सेंट्रीपेटल और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कहाँ लगता है? अलोंग द रेडियस लगता है और टूवर्ड द सेंटर लगता है। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, देख लीजिए कौन सा है। अलोंग द रेडियस, रेडियस के रास्ते सेंटर की तरफ, कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर सी मुझे लग रहा है, along the radius and towards the centre of the circular path. Radius के रास्ते सेंटर की ओर जो एक्सेलरेशन लगता है उसे क्या बोलते हैं? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। यही वो एक्सेलरेशन है जिससे कि सूरज से बंधा हुआ है अर्थ, ओके, और अर्थ से बंधा हुआ है चाँद, ठीक है, क्लियर ना? सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, टाई पकड़ के घुमाना मैं इसको बोलता हूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन की बात करते हैं। ओके, फिफ्थ क्वेश्चन, ये न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन से फिफ्थ क्वेश्चन आया था। चलिए देखते हैं इसको। सो गाइस, फिफ्थ क्वेश्चन मैं पहले आपको बता देता हूँ क्या कह रहा है। एक क्रिकेट बॉल ऑफ मास 150 ग्राम, आपके पास एक क्रिकेट बॉल दी गई जिसका मास कितना है 150 ग्राम।
One fifty
भाई साहब सर ग्राम को किलोग्राम में बदल लो, बढ़िया रहेगा। 150 अपॉन ग्राम को किलोग्राम बदलने के 1000, यहाँ पे किलोग्राम हो गया, डिवाइड किया जीरो से zero, so 15 upon how much 100, okay, मतलब कि 0.15 किलोग्राम। अच्छी बात है, ये हो गया 15 अपॉन 100, है ना। A cricket ball of mass 150 gram moving with a velocity of 12 metre per second. ये देखिए जो वेलोसिटी है इसकी इनिशियल वेलोसिटी v1 ले लो, कितनी है 15 मीटर पर सेकेंड से मूव करती है, 12 मीटर पर सेकेंड, ओके ये 12 कर देता हूं मैं, 12 मीटर पर सेकेंड से मूव कर रही है and hit by a bat so that the ball turned back with a velocity of 20 metre per second.
second
गई और जो रिटर्न होकर के आई v2 this is equals to 20 metre per second से लौट करके आई, मतलब वेलोसिटी बढ़ गई है।
second
वेलोसिटी क्या हो गई है?
बढ़ गई।
बढ़ गई है within 20 metre per second. The duration of contact between the bat and ball is 0.01 second. जो डेल्टा टी है, टाइम जो है वो कितना है? 0.01 सेकेंड का है। ओके, आपको निकालना है फोर्स, आपको निकालना है फोर्स। तो मैंने फोर्स आपको पढ़ाया था, फोर्स इक्वल टू होता है mass into acceleration, mass into acceleration.
Acceleration
अब एक्सेलरेशन होता है change in velocity upon time, acceleration होता है delta v upon delta t.
T
अब आपको एक्सेलरेशन निकालना पड़ेगा, तो यानी कि final velocity minus initial velocity upon कितना टाइम कितना है 0.01। चलिए तो फाइंड करते हैं फाइनल वेलोसिटी कितनी है यहाँ पर। फाइनल वेलोसिटी जिससे गेंद लौट करके आई है वो है 20। देखिए अब इसमें वेक्टर का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, है ना। गेंद यहां से गई है, बोलिए सुनो, गेंद यहां से गई है, ये वेलोसिटी कितनी है 12 है।
yes sir
क्या है ये वेलोसिटी?
twelve
12। अंदर की ओर जा रही है वेलोसिटी, अंदर की ओर वाली वेलोसिटी को आप माइनस ले लो, क्या ले लो? माइनस, अंदर ले लो, ठीक है ना।
minus
और फिर ये गई है टकरा करके बल्ले से बाहर की ओर आई है, तो बाहर की ओर आने की वेलोसिटी कितनी है 20, और बाहर की वेलोसिटी को प्लस ले लो, क्या ले लो?
twenty plus
प्लस ले लो। तो फाइनल वेलोसिटी 20 है, माइनस इनिशियल वेलोसिटी कितनी है भाई साहब? माइनस ट्वेल्व है, देख लो माइनस ट्वेल्व है अंदर आने की, बोलिए सुनो, है ना। एक प्लस लोगे तो एक माइनस लोगे, लॉजिक सिंपल क्लियर है, 0.01। तो ये हो गया कितना? ये हो गया 20 प्लस 12, 20 प्लस अपॉन 0.01।
twelve
20 प्लस 12 कितना होता है?
thirty two
32 अपॉन 0.01। क्लियर है? कैंसिल हो गया, ऊपर चला गया, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा? डबल जीरो, क्योंकि 1 का हो गया डबल जीरो। क्लियर है?
yes sir
तो ये हमारे पास आ गया एक्सेलरेशन, यानी कितना आ गया हमारे पास thirty two hundred, thirty two hundred ये आ गया।
Hundred.
मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है इसकी unit, metre per second square unit हो गई thirty two hundred metre per second square unit इसका आ गया एक्सेलरेशन। अब हमें क्या निकालना है, फोर्स। तो force equal to mass into acceleration. Mass कितना दिया था, 150 ग्राम, याद है कुछ?
Yes sir.
तो 150 ग्राम को किलोग्राम बदलने के लिए मैं क्या किया, 1000 का divide, okay, multiply by acceleration कितना आया भाई, 3200। क्लियर हो गया?
Yes sir.
ओके, फोर्स किसमें आएगा, न्यूटन में। दो जीरो ये उड़ गए, एक जीरो रहा सहा तो ये उड़ गया। आंसर कितना आ गया, thirty two into fifteen, fifteen multiply by thirty two. तो चलिए 15 का मल्टीप्लाई करता हूं मैं, 32 मल्टीप्लाई 15 लिख करके, 15 टू जा 30, 30 का जीरो आ गया, 15 टू जा 30, कैरी आई 3, 15 थ्री जा 45, तो 45 प्लस 3 कितना होता है, 48, है ना। तो आंसर कितना है, 480 न्यूटन। कितना है, 480 न्यूटन।
Four. Newton.
बट यहाँ पे इंपल्स पूछा गया, मैंने तो ये निकाल दिया है क्या, ये मैंने क्या निकाल दिया आपका, मैंने निकाल दिया फोर्स। क्या निकाल दिया है, फोर्स। तो फोर्स आ चुका है 480 न्यूटन। अब मुझे निकालना है इंपल्स। क्या निकालना है, इंपल्स। तो इंपल्स क्या होता है भाई, इंपल्स होता है force into time period, force into time period.
Time period.
तो फोर्स आया हमारा 480 और टाइम पीरियड कितना है, 0.01, 0.01 है ना, 0.01।
Four point.
तो इसका डेसिमल काटते हैं फिर से वहीं, तो कितने आएंगे, डबल जीरो आएंगे शायद। हम्म, हाँ बिल्कुल सही, डबल जीरो आएंगे।
Yes.
पिछले बार मैंने भी डबल जीरो ही तो काटे थे, बिल्कुल सही, कहीं गलती तो नहीं की, बिल्कुल नहीं गलती। चलिए दो जीरो आ गए हैं, एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया, कैंसिल, बन गई कहानी 4.8 अपॉन टेन, जो कि बनेगा 4.8, फोर, सॉरी, 48 अपॉन टेन बन गया 4.8।
Cancel.
यूनिट लिखना ना भूलें, newton second, newton second, because F for newton, time for second, बन गई यूनिट न्यूटन सेकेंड।
Second.
ये है इंपल्स की यूनिट, क्लियर है?
Yes sir.
Okay, so this is the unit of impulse. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 6 की। अगला देखें क्वेश्चन नंबर 6 क्या आया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 6 देखते हैं। कह रहा है if a light body and a heavy body have the same kinetic energy, मतलब दोनों की काइनेटिक एनर्जी क्या है, सेम है।
Same.
तो कह रहा है कि किसके पास ग्रेटर लीनियर मोमेंटम होगा। ओके, मतलब आपके पास एक छोटी बॉडी है जिसका मास आप मान लो एम लाइट है, और एक हैवी बॉडी है जिसका मास मान लो आप M heavy, okay, M H मान लो, या जनरली आप इस स्मॉल एम मानते हैं और इसका कैपिटल एम मान लेते हैं, पता चल जाता है। दोनों की एनर्जी सेम है, यानी इसकी भी एनर्जी ई है और उसकी भी एनर्जी।
E है।
आपको मोमेंटम कंपेयर करना है। क्या कंपेयर करना है, मोमेंटम।
Momentum.
तो आप जानते हैं कि जो फॉर्मूला होता है P is equal to under root two M E हुआ करता है। बोलिए होता है कि नहीं होता है?
Yes.
तो दोनों के लिए मैं मोमेंटम का फॉर्मूला लिखता हूं। पहले वाले के लिए मोमेंटम लिखता हूं P, P one is equal to under root two, two time two हो गया, मास की जगह स्मॉल एम और एनर्जी कितनी है भाई साहब, ई है कि नहीं है?
E. Yes sir.
दोनों की एनर्जी सेम है, दोनों की एनर्जी क्या है, सेम है।
Same है।
दूसरे के लिए मोमेंटम लिखता हूं, सेकेंड बॉडी का मोमेंटम पी टू, हैवी बॉडी का मोमेंटम क्या हो जाएगा? बोलिए under root two okay M की जगह क्या? कैपिटल एम और एनर्जी की जगह कितना? ई। कह रहा दोनों का मोमेंटम आपको निकालना है कि रेशियो निकालना है है ना? कि then which one have the greater linear momentum बताना है कि किसका मोमेंटम जो होगा लीनियर मोमेंटम ज़्यादा होगा। चलिए तो दोनों को डिवाइड करता हूँ मैं, देखिए यहाँ पे P1 one upon P two मैंने दोनों को डिवाइड कर दिया। अब हमने P1 one upon P two किया है सो P1 की वैल्यू देखिए P1 जो थी लाइट बॉडी थी तो लाइट बॉडी का मोमेंटम देखिए under root two small m into कितना? ई और नीचे हैवी बॉडी है तो इसका मोमेंटम कितना है? P2 जो हैवी बॉडी है इसका मोमेंटम कितना है? टू कैपिटल एम इंटू कितना? ई टू से टू कैंसिल एनर्जी से energy cancel so P1 upon P2 जो आ चुका है हमारे पास कितना आ चुका है? Under root small m upon capital M अब अब देखिए यहाँ पे ये चीज़ कम है, ये चीज़ ज़्यादा है।
M
अब कम में से ज़्यादा डिवाइड करते हो तो क्या आएगा?
yes sir
लेस देन वन क्या आएगा?
less than one
लेस देन वन यानी P1 upon P two क्या आ गया? Less than one so P1 less than P2 P1 मतलब लाइट बॉडी मतलब लाइट बॉडी का मोमेंटम कम होगा और हैवियर बॉडी का मोमेंटम ज़्यादा होगा।
one ज़्यादा
सो इसका आंसर होगा, है ना which has the greater linear momentum heavier body का मोमेंटम ज़्यादा होगा, क्योंकि हैवियर बॉडी का मोमेंटम आया भी यहाँ पे ज़्यादा। Okay P1 less than P2 आया है मतलब P2 का मोमेंटम ज़्यादा तो हैवियर बॉडी का मोमेंटम यहाँ पे ज़्यादा होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आया है। A particle taken round by a circle application of force then the work done by the force. अगर कोई पार्टिकल कह रहा है ना टेकन राउंड अ सर्किल एक सर्किल का एक राउंड ले लिया है तो देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पर जो आप जानते हैं कि work done is equal to होता है force dot displacement force dot displacement तो जो फोर्स है वो इनवर्ड लग रहा है। फोर्स कहाँ लग रहा है? और जो डिस्प्लेसमेंट नीचे रख लो डिस्प्लेसमेंट जो काउंट होती है वह कहाँ काउंट होती है? ऐसे, है ना, इस तरीके से डिस्प्लेसमेंट काउंट होती है इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट जो तुरंत की डिस्प्लेसमेंट होती है वो इधर की तरफ़ काउंट होती है।
S
क्लियर हो गया?
yes
और वैसे ही दूसरे तरीके से देखा जाए, अगर एक चक्कर के बाद की बात की जाए, एक चक्कर के बाद की तो एक चक्कर के बाद यदि आएगा पार्टिकल उसी पोजीशन पे आ जाएगा तो फोर्स तो जो भी होगा डिस्प्लेसमेंट कितना होगा? ज़ीरो। तो आंसर कितना होगा?
zero zero
तो इसलिए वर्क डन यहाँ पे कितना कैलकुलेट होगा? ज़ीरो। और सर्कुलर मोशन में याद रखिएगा कोई वर्क डन होता नहीं है, ठीक है ना?
नहीं यस
सर्कुलर मोशन में किसी प्रकार का वर्क डन नहीं किया जाता है, ठीक है ना? ओके, क्योंकि सेंट्रिपेटल फोर्स लगता है, सेंट्रिपेटल फोर्स सेंटर की तरफ़ लगता है, तो एंगल बनता है इंस्टेंटेनियस सॉरी इंस्टेंटेनियस डिस्प्लेसमेंट के साथ 90 डिग्री का, और 90 डिग्री की कंडीशन में फोर्स और डिस्प्लेसमेंट परपेंडिकुलर हो जाएँगे, कोई वर्क नहीं होगा, आंसर आएगा zero. Next, centre of mass lies near to, भाई दो पार्टिकल हैं, एक ये है छोटा और एक ये है मोटा, इनका सेंटर ऑफ़ मास कहाँ होगा? एग्जैक्टली बीच में होगा क्या? नहीं होगा, हैवियर बॉडी के पास में होगा।
नहीं होगा हैवियर बॉडी हैवियर बॉडी के पास ऐसे वो झुक जाएगा।
कहाँ होगा? हैवियर बॉडी के पास में। ढक, बिल्कुल सही है, झुक जाएगा तो हैवियर बॉडी के पास में सेंटर ऑफ़ मास कहीं ना कहीं इसका निकलेगा। डन, यस, तो सेंटर ऑफ़ मास इसका हैवियर बॉडी के पास में होगा।
यस सर
चलिए अगला क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, पढ़ने वाले बच्चों को ही ये क्वेश्चन बना होगा, है ना। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है कि, क्वेश्चन नंबर नाइन कह रहा है कि देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, a particle performing uniform circular motion has angular momentum L. एक पार्टिकल है जो यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन परफॉर्म कर रहा है, इसका एंगुलर मोमेंटम कितना है?
L
एल। एल एंगुलर मोमेंटम से एल की वैल्यू होती है, आप जान लीजिए एम वी आर. आर क्या होती है? इसकी रेडियस होती है। आर क्या होती है?
radius
रेडियस। वी होती है इसकी स्पीड और एम तो होता है पार्टिकल का मास, पार्टिकल का मास।
mass
A particle performing a uniform circular motion has an angular momentum L, its angular frequency is double. वाह भाई साहब, एंगुलर फ्रिक्वेंसी, एंगुलर फ्रिक्वेंसी, सबसे पहले एंगुलर फ्रिक्वेंसी क्या होती है? ओमेगा। ओमेगा को डबल करके कितना कर गया?
two omega
टू ओमेगा कर दिया। ओके, इसको बदल करके इसको टू ओमेगा कर दिया गया और इसकी काइनेटिक एनर्जी हाफ कर दी गई। काइनेटिक एनर्जी क्या कर दी गई?
half
हाफ, ठीक है। तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है? काइनेटिक एनर्जी होती है आई ओमेगा स्क्वायर। क्या करते होती है? आई ओमेगा स्क्वायर।
I omega square
तो पहले के थी और के को बदल करके बाद में कर दिया गया के बाई टू। क्या कर दिया गया?
K by two
मतलब आई ओमेगा स्क्वायर अपॉन कितना? Two. I omega square upon two.
two
तो आपसे बोल रहा है कि बताइए नया वाला एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, नया वाला एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, ये आपसे बोला जा रहा है कि नया वाला एंगुलर मोमेंटम कितना होगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले मैं आपको एंगुलर मोमेंटम बता देता हूं कि एंगुलर मोमेंटम कैसे निकालते हैं। Angular momentum L equals to M V R तो होता ही है, इसका दूसरा फार्मूला है आई ओमेगा। क्या नाम है इसका दूसरा फार्मूला?
I omega
आई ओमेगा, है ना। आपने पढ़ा भी होगा L equals to I omega, ठीक है ना, हम्म, आई ओमेगा, ठीक है। देखिए मास, मास की जगह आई आ जाता है और वेलोसिटी की जगह ओमेगा आ जाता है, है ना।
omega आ जाता
वहां पे क्या हुआ करता था, P equal to M V, P equal to linear momentum.
M V
और यहाँ पे देखिए मास की जगह आई आ गया और वी की जगह कौन आ गया? ओमेगा आ गया। तो ये था लीनियर मोशन और ये हो गया रोटेशनल मोशन, ठीक है, अच्छी बात है, आई ओमेगा आ चुका है। अब देखिए मैं क्या करता हूं, मेरे को यहाँ पे L इक्वल्स टू, मेरे को काइनेटिक एनर्जी को इन्वॉल्व करना है। किसको इन्वॉल्व करना है?
kinetic energy
काइनेटिक एनर्जी को इन्वॉल्व करना है, है ना। और किसको इन्वॉल्व करना है? ओमेगा को बदल करके टू ओमेगा कर दिया है। किसको बदल के? ओमेगा को बदल करके टू ओमेगा कर दिया है, ठीक है ना।
two
तो ये देखिए मैं एक काम करता हूं, मैंने आई है ओमेगा है, मैंने ओमेगा का ऊपर मल्टीप्लाई किया और ओमेगा का नीचे क्या किया? डिवाइड किया।
divide कर yes sir
बोलिए यस और नो। तो क्या बन गया? L equal to I omega square upon कितना?
omega
ओमेगा। मैंने ओमेगा के मल्टीप्लाई किया, मैंने टू का डिवाइड किया और हमने टू का क्या किया?
multiply
मल्टीप्लाई किया। तो L इक्वल्स टू कितना बन गया भाई साहब, यहाँ पे देखिए L इक्वल्स टू हो गया I omega square upon two, clear, multiply by two upon omega, multiply by two upon, done.
yes sir omega
क्लियर है ना? तो अभी तक एल ही चल रहा है ये। अब देखो फायदा क्या है इसका, ये क्या बन गया, ये बन गया हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, मतलब रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी यानी के बन गई, और के इंटू टू अपॉन ओमेगा, इसको मैं लिख सकता हूँ two K by omega, two K by, ये पहला अपना एल वन है, ये अपना एल वन है इनिशियल मोमेंटम, इसको है ना, इसको एल, एल ले लो, एल इक्वल टू कितना, टू के अपॉन ओमेगा, चलेगा।
Yes sir. Omega. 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 Yes sir.
अब कुछ चेंजेस होने वाले हैं। अब देखो नया वाला एल डैश निकालता हूँ। अब क्वेश्चन बन रहा है अपना, स्टार्ट कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि अगर, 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 अगर आप जो है एंगुलर फ्रिक्वेंसी को डबल कर दो, क्या कर दो, एंगुलर फ्रिक्वेंसी को डबल, और काइनेटिक एनर्जी को हाफ कर दो, काइनेटिक एनर्जी को क्या कर दो, हाफ कर दो।
Double
चलो करने वाले हैं भाई साहब। हाँ, एल डैश टू की जगह टू, बोलिए यस, के की जगह काइनेटिक एनर्जी को हाफ कर दिया यानी के बाई टू, और ओमेगा को डबल कर दिया यानी टू ओमेगा।
yes. Two omega.
क्लियर है, क्लियर है।
Yes sir.
तो देखो भाई साहब टू टू सा नीचे कितना बन गया, फोर, तो मैं इसको कुंटे में लिखता हूँ वन अपॉन फोर, बोलिए हाँ, और बाकी की सामग्री ऊपर लिख दिया टू के अपॉन कितना, ओमेगा, हाँ या ना।
Four. Yes sir. Yes sir.
तो देखिए नया वाला जो एंगुलर मोमेंटम है L dash equal to one upon four बाहर लिया, और टू के अपॉन ओमेगा क्या था ओरिजिनली, एल, तो यहाँ पे मैंने क्या पुट कर दिया, एल, तो आंसर कितना आ गया, एल बाई फोर।
Yes sir. L.
तो जो नया एंगुलर मोमेंटम आएगा वो कितना आएगा, एल बाई फोर। तो ये पूछा गया था एल बाई फोर, डन, कोई दिक्कत तो नहीं ना। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, सीधा सीधा सवाल किया गया था क्वेश्चन नंबर टेन में कि एक पार्टिकल है, gravitational potential energy of a system of two point mass, gravitational potential energy एक है मास एम वन और एक है मास एम टू, ओके, और इनके बीच की दूरी कितनी है आर। इस सिस्टम की ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी भाई सीधा सीधा फॉर्मूला था minus G capital M one और एम टू अपॉन कितना आर। ये तो सीधा फॉर्मूला आया, कुछ है ही नहीं करने को, ठीक है ना। एलेवेंथ क्वेश्चन की ओर चलते हैं। ओके डन, एलेवेंथ क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन है the velocity with which a particle must fired that it escape for the gravitation does not depend on. देखिए कह रहा है कि अगर एक पार्टिकल को आप फायर कर रहे हो एनवायरनमेंट से और ये एटमॉस्फेयर जोन को निकल के बाहर निकल जाए तो बताइए ये किस चीज़ पे डिपेंड नहीं करता है। तो यदि आपने पढ़ा होगा एस्केप वेलोसिटी का formula V escape equal to होता है under root two small G into कितना R, clear, two small G R.
R. Yes sir.
यदि आप स्मॉल जी की वैल्यू को यहाँ पर रिप्लेस कर दें तो स्मॉल जी की वैल्यू होती है capital G M upon R का स्क्वायर। आर मतलब अर्थ की या जिस प्लेनेट की बात कर रहे हो उसकी रेडियस। तो यदि मैं यहाँ पे पुट कर दूं तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, देखिए टू है ना, into capital G capital M planet का मास अपॉन प्लेनेट की रेडियस का स्क्वायर इंटू ये जितने, अ, मतलब कि रेडियस है उसकी।
Yes sir. Yes. Yes sir.
वेट बेटा, तो यहाँ पे आर कैपिटल स्मॉल आर मतलब आप जिस डिस्टेंस से ऊपर से फेंके थे वो भी हो सकता है, खैर आर से अपना लेन देन नहीं है। तो देखिए यहाँ पे देखो ये मास ऑफ द प्लैनेट पर तो डिपेंड कर रहा है, मगर जिस ऑब्जेक्ट को आपने फेंका है, सुई फेंकी है या हाथी फेंका, उस पर डिपेंड नहीं कर रहा है।
नहीं कर
तो क्या किससे फ्री होता है ये? ये फ्री होता है मास ऑफ द प्रोजेक्टाइल से। किससे फ्री होता है?
मास ऑफ the
तो does not depend on mass of the projectile. ये मास ऑफ द प्रोजेक्टाइल पर डिपेंड नहीं करता जो इसको आपने थ्रो किया।
sir अर्थ में कैसे डिपेंड करेगा?
ये ये रखा हुआ है मास अर्थ का, ये देखिए मास ऑफ अर्थ रखा हुआ है, रखा है ना, बाकी चीज पे डिपेंड कर रहा है, क्लियर है ना।
Yes sir yes sir
ग्रेविटेशनल कांस्टेंट पर डिपेंड कर रहा है, मास ऑफ द अर्थ पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है ना, ठीक है, radius of the projectile orbit पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है ना, बाकी केवल ये मास ऑफ द प्रोजेक्टाइल पे डिपेंड नहीं कर रहा है।
yes sir yes sir yes sir sir ये होता है कि नहीं mass of the projectile?
Mass of the projectile मतलब आपने जिस चीज को फेंका है यहां से उसका मास है ना भाई, ये अर्थ के ऊपर रखा हुआ है, अर्थ बिल्कुल बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको सेम वेलोसिटी लगेगी, वेलोसिटी बिल्कुल सेम लगेगी।
अच्छा। चाहे सुई को फेंको चाहे हाथी को फेंको, कोई दिक्कत
डन।
done.
नेक्स्ट है अपना अगला फॉर्मूला है ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन, ठीक है ना। फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन आपको निकालना है। अगर आपने कह रहा है कि दोनों ऑब्जेक्ट के बीच की, फिर क्वेश्चन पढ़ देता हूँ, बच्चे कंफ्यूज होंगे तो। The gravitational force between the object two is F, दो ऑब्जेक्ट है भाई साहब, है ना।
Yes sir.
चलिए तो मैं मान लेता हूं पहले ऑब्जेक्ट का मास एम वन है और दूसरे ऑब्जेक्ट का मास एम टू है, तो इनके और इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, आर है।
M two.
कितनी डिस्टेंस है, आर। तो मैंने पढ़ा है फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन, बोली capital G M one M two upon R का स्क्वायर, ये पहला फोर्स है, ठीक है ना।
Yes sir. Yes sir.
अब कह रहा है the gravitational force between the object is F, बिल्कुल सही है, मैंने इनके बीच का फोर्स एफ लिख दिया। आगे कह रहा है कि अगर दोनों के मास हाफ कर दिए जाएं, मतलब अब जो एम वन का मास है वो कितना है, M one by two, और दूसरे का मास कितना है, M two by two, दोनों के मास हाफ कर दिए गए हैं और दोनों के बीच की डिस्टेंस विदाउट ऑल्टरिंग, मतलब दोनों के बीच की डिस्टेंस सेम है, उसमें कोई वेरिएशन नहीं किया गया, बिल्कुल पहले भी आर थी अभी भी आर है, तो नया वाला फोर्स कितना होगा, लो भाई एफ डैश इक्वल टू, बोलो फॉर्मूला जी की जगह जी, एम वन की जगह अब आएगा कितना, M one by two, M two की जगह कितना आएगा, एम टू बाई टू, और डिस्टेंस अपॉन आर का स्क्वायर, आर का स्क्वायर, ठीक है ना।
Yes sir. M two by two. Yes sir. M one by two. Square square.
तो टू टू ज़ा कितना हो गया, फोर हो गया, तो वन बाई फोर बाहर लिख लिया मैंने, बोलो ऐसा नो, बाकी अंदर वही पुरानी चीज G M one M two upon R का स्क्वायर।
Yes sir.
याद है ये क्या था, ये एफ था, क्या था ये, एफ था। देखो ये पिछले जन्म में क्या था, एफ था, तो मैंने इसकी वैल्यू पुट कर दी, मतलब जो नया फोर्स है वो पुराने फोर्स का कितने टाइम हो जाएगा, वन बाई फोर टाइम, कितने बार, one by four time.
F था।
So the new force will be F by four, so the new force will be F by four, ठीक है, डन।
F by
चलिए देखिए नेक्स्ट कैटेगरी जो आती है वो है एसर्शन रीजन की। एसर्शन रीजन के आप चार जो ऑप्शंस होते हैं वो जानते हैं, ए बी सी डी, वो all over the world same चलते हैं। पहला ऑप्शन होता है कि एसर्शन सही है और रीज़न भी सही है, और रीज़न जो है एसर्शन को वेल डिफाइन करता है, रीज़न जो एसर्शन को वेल डिफाइन करता है, ठीक ना।
वेल डिफाइंड कर
और दूसरा है एसर्शन और रीज़न दोनों सही हैं मगर रीज़न एसर्शन को वेल डिफाइन नहीं करता।
यस नहीं कर
तीसरा है एसर्शन सही है मगर रीज़न फॉल्स है। और चौथा क्या होता है, दोनों ही फॉल्स हैं, दोनों ही।
फॉल्स है।
अब ये आप उसमें पढ़ लीजिएगा, मैं इस पे ज़्यादा नहीं जाऊंगा, मैं सीधे क्वेश्चंस पे आ रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर थर्टीन? एसर्शन पढ़ता हूँ सबसे पहले। एसर्शन को हिंदी में बोलते हैं कथन, क्या बोलते हैं? और रीजन का मतलब होता है इसका कारण, कथन मतलब कारण।
कारण
तो आपको चेक करना है कथन सही है और फिर कारण सही गलत है। कथन क्या पढ़ता हूँ, पहला है एसर्शन है in projectile motion horizontal component of velocity remains constant. बिल्कुल सही बात है भाई, प्रोजेक्टाइल मोशन में जो हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है वेलोसिटी का, जिसको आप we x बोलते हो, वो हमेशा you cos theta बना रहता है, बिल्कुल सही रहता है। तो एसर्शन तो बिल्कुल सही है। सेकेंड रीजन क्या है, the force component, the force on the projectile is gravitational force which act only in vertical direction. बिल्कुल सही बात है कि जो फोर्स एक्ट होता है वो क्या लगता है, केवल डाउनवर्ड डायरेक्शन में। और जब डाउनवर्ड डायरेक्शन में फोर्स लगेगा तो फोर्स क्या होता है, मास इनटू एक्सेलरेशन। अगर फोर्स जिंदा है तो एक्सेलरेशन भी जिंदा है।
जिंदा है।
एक्सेलरेशन का काम क्या है, वेलोसिटी बदलना। और जब वेलोसिटी केवल कहाँ बदलेगी, डाउनवर्ड डायरेक्शन में, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई फोर्स नहीं लग रहा है, समझ गए
यस सर।
है ना।
Yes sir.
तो the force on the projectile is gravitational force which act only in vertically direction, vertically downwards.
Downward.
तो बिल्कुल सही रीजनिंग है कि क्योंकि डाउनवर्ड डायरेक्शन में काम करता है जो फोर्स लगता है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई फोर्स काम नहीं करता। तो इसका करेक्ट आंसर होगा A. Assertion is reason is true and reason is the correct explanation of assertion. तो इसका करेक्ट आंसर है ए, कि जो रीजन है वो सही कारण है एसर्शन का। फोर्टीन क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का एसर्शन क्या है और रीजन क्या है, दोनों पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का असर्शन है the dot product of one vector with another vector may be scalar और अ वेक्टर। बिल्कुल गलत। अगर दो वेक्टर का आप डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो तो भैया रिजल्ट हमेशा स्केलर आएगा, वेक्टर होने का उसका कोई चांस नहीं है। तो भैया एसर्शन ही गलत हो बैठा है। रीजन देखते हैं कि if the product of two vector is a vector quantity then the product is called dot product. लो, अगर दो वेक्टर क्वांटिटी का प्रोडक्ट डॉट इस वेक्टर आ रहा है, सी वेक्टर आ रहा है, तो ऐसे प्रोडक्ट को हम डॉट प्रोडक्ट नहीं बोलते हैं, ऐसे प्रोडक्ट को हम बोलते हैं क्रॉस प्रोडक्ट। क्या बोलते हैं?
Cross
तो भाई ये भी तो गलत है, तो दोनों ही गलत है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? सी होगा इसका correct answer. Oh no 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 no,
sir यहाँ पे स्केलर और वेक्टर लिखा है, दोनों है।
नहीं गलत है ना भाई। देखो डॉट प्रोडक्ट का आंसर स्केलर ही आएगा, वेक्टर भी नहीं आएगा, इसलिए तो मैंने कहा ना कि गलत है। तो इसका करेक्ट ऑप्शन,
यहाँ पे तो लेकिन मे भी लिखा है, मे बी स्केलर और
अरे कुछ भी हो भाई गलत लिख दिया, ओनली एंड मे बी क्या, मे बी हो, हो सकता है, बिल्कुल गलत, बिल्कुल गलत, ओनली स्केलर ही होगा।
मतलब हो सकता है स्केलर हो या गलत वेक्टर।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? D, both are incorrect, both are incorrect है ना।
इनकरेक्ट
एसर्शन और रीजन दोनों ही गलत दे रखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 पे चलते हैं। 15 क्वेश्चन कह रहा है centre of mass does not move under the action of internal forces. बिल्कुल सही बात है, सेंटर ऑफ मास अपनी फिक्स पोजीशन बना के रहता है, क्योंकि इंटरनल फोर्सेस जो होते हैं, है ना, under the action of internal forces एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। क्या कर देते हैं इंटरनल फोर्सेस एक दूसरे को, इसलिए सेंटर ऑफ मास कभी अपनी पोजीशन नहीं बदलता है।
कैंसिल कर
रीजन लिखा है कि internal forces are non conservative forces, internal forces are non conservative forces. तो बिल्कुल सही बात है कि इंटरनल जो फोर्सेस होते हैं वो नॉन कंजर्वेटिव हुआ करते हैं,
yes sir
है ना। मगर एसर्शन तो सही है, मगर इसको रीजन करेक्ट डिफाइन नहीं कर रहा। उसको रीजन के लिए ये लिखना था कि दोनों फोर्सेस इंटरनल फोर्सेस जो होते हैं वो पेयर में एग्जिस्ट करते हैं और एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं। तो ये कुछ कह रहा, ऊपर वाला कुछ कह रहा, नीचे वाला कुछ कह रहा, तो बोथ ऊपर वाला सही है मगर नीचे वाला फॉल्स है, है ना। मतलब assertion is true but reason is false, है ना। Okay, sorry, assertion is true but reason, reason भी ट्रू है मगर दोनों एक दूसरे को करेक्टली एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, तो इसका करेक्ट आंसर बी होगा। क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? बी होगा। तो बी जिनका है वो सही है। नेक्स्ट 16 क्वेश्चन है भाई, लास्ट है। If pendulum is falls freely then time period is infinite. तो पेंडुलम का टाइम पीरियड बच्चों को याद होना चाहिए, T is equal to two pi under root L by G. Okay, L by G.
yes
अब फ्री फॉल में ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन की वैल्यू कितनी होती है? जीरो। कितनी होती है?
zero
तो टी इक्वल टू जीरो डाल दोगे इसकी जगह तो एल अपॉन जीरो कितना हो जाएगा? इन्फिनिटी हो जाएगा। तो पहला तो बिल्कुल सही हो गया स्टेटमेंट कि पेंडुलम अगर फ्रीली फॉल कर रहा है तो टाइम पीरियड इन्फाइनाइट होगा, बिल्कुल सही है। दूसरा रीजन क्या है? Freely falling body have acceleration equal to G. अभी अभी मैंने बताया कि अगर कोई बॉडी फ्री फॉल कर रही तो उसका एक्सेलरेशन कितना होगा? जीरो, ना कि जी।
zero
क्या होगा उसका acceleration?
zero
Zero. Freely falling body has acceleration equal to, है ना, जीरो हो जाएगा एक्सेलरेशन, है ना, क्योंकि जी तो भाई आप जमीन पे बैठे हो तब आपका एक्सेलरेशन है। क्लियर हो गया ना?
yes.
फ्री फॉलिंग बॉडी का नेट एक्सेलरेशन कितना काउंट होता है? जीरो काउंट होता है। सो इसमें एसर्शन तो ट्रू है मगर रीजन फॉल्स है, तो करेक्ट आंसर इसका होगा सी वाला, assertion is true but reason is false. So thank you so much for being with Lokesh sir, unlimited study zone. Bye bye.